हाई फ्रेंड्स आप देख रहे हैं लेगल अफेर्स और आज हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं कि जुरिस्पृडेंस होता क्या है इसके मेनिंग क्या होते हो इसके डेफिनिशन और जुरिस्पृडेंस को हम क्यों पढ़ते हैं हम इसे पढ़ने की जौरत क्यों पढ जूरिस्पृटेंस की जो फादर है वह जयरेमी बैंतंथ तो हमें जूरिस्प्रण की आखिर क्यों पढ़ी पड़ने की क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे पास बहुत सारे लॉज है तो जूरिस्पृटेंस हमें बताता है कि कैसे लो ओरिजन हुआ उरिजिन हुआ उसके बाद का Development कैसे कैसे हुआ किन किन ताइमस also क्लाव कि सीचुएशन है या पूरिस्प्रिंसिपल से वो हमें जुरिस्प्रेंश बताता है तो तो आप इसकी हो सब्सक्राइzh का मतलब होता है लोग अचोंट्रामा होता हैThis तो इसलिए हम जुरिस्पुटेंश टुम हम कहते हैं नौलिज ओफ लो भलो जो मतलभ होता है कि जो हम विदी का अद्धिन करते हैं उसे ही विदीशास्त्र कहा जाता है अब उस पैसे निदे जो हमारे विदी के सारे जो जितने वी सिद्धानत होते हैं वो कवार हो जाते हैं में यईसी कि हम पढ़ने को मिलते हैं जैसे कि हम Natural Justice जो हम पढ़ते हैं तो नचलोल जस्टिस में क्या है दो फ्रिंसिस्पल्स रहे हैं दो बात Shutai हमें मिलती हैं पहला ये कि तो रहर बोठ द। पड्ट नोग आगा सेकेंड कि जो जक होगा वो बाइज़ नहीं होगा दाज़ शंडोड वी बाइज तो यह नेचरल जश्टिस के प्रिंसिपल इसी तरीके से और भी तरीके की जो लीगल प्रिंसिपल्स होते हैं विदिख सिधांत होते हैं उनको जुरिस्प्रूड то तो जुरिस्पूड anytime है अब सब्सक्राइशन से जो तो पहली डेफिनेशन जů कर सालमट के थे कदे ने लिए कि एसमें पेहला है साइन च्रहिए साइन्स ओफ लो का मतलब है सीरियल स्टेडियों बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ स्पेसिक फिक लेगल सिस्टम यानि कि किसी भी कंट्री के जो हम स्पेसिफिक लो है उनको हम सीरियल वाइस बढ़ते हैं कि वह कैसे ऑरिजनेट हुआ क्या क्या उसमें चेंज आए ताइम तो यही साइन्स ओफ लोय है सेक्ट जो इन्हों ने सालमेट ने काहा है अपने वह है फर्स फर्स्ट कर फिंचिफल्स ऑब का मतलब होता है फ्रींच फांड दिन एनी लिगल सिस्टम कि कोई भी विदिक सिद्धान जो किसी भी विदिक सिस्टम में पाया जाते हैं वह फॉस्ट आप दूसरे जो सब्घंखन ए वह ऊस्टिन ने दी है ऐस्टमिट यह बदढूसीन है यह असने को सब्सक्राइब सट्रीक्राइब एस नहीं सब्सक्राइब धॉस्टेंच इस दुख बैसे और definite and powerful law कि एक निश्चिन्त और मजबूत लोग है और सेकंड है फिलोसिफी फिलोसिफी का मतलब ऑस्टिन के कोडिंग फिलोसिफी का मीनिंग है जन्रल प्रिंसिपल सफ लो तो यहां पर ऑस्टिन कहना चाहते हैं कि जुरिस्पूडेंज जुरिस्पूडेंज क्या है कि हम स्टेडी करते हैं कुछ जंडल प्रिंसिपल्स के जो कि डेफिनेट और पाफूल लोग है इसके गहनेत् पॉर्मल साइंस पॉजे लो तो उन्होंने हो लेंड ने जुरिस्पेदेंस को फॉर्मल साइंस बताया है पॉजेटिकों पॉजेटिवलो की दौर्खेई इसके लिए पॉजेटिव लो जहनने जरूरी है नोलेज पोजटीव को मतलब है जन्रल पिंसिपल सोफ लो उसको तो इनकी जो डिफिनेशन हैं वह यह पूहत आन्स ऋपडिटीव नौन जो और ने की जो ने इंचंथ नहीं कहा है जुट मौन्छ अन्लाज को साइन्स अफ लॉtar emlue ge उन्होंने कहा है उनके एकोडिंग रोजकोपाउंड के एकोडिंग जुरिस्पूडेंस जो है वह कंट्रोल और अरेज्ज नोलेज यह निकि एक क्रम में जो हम पढ़ाई करते हैं लोगी उसे क्या कहा जाता है विदी शास्त्र का जाता है उसके बाद डेफिनेशन दी है जूलिश स्टॉन जूलिश्पूडेंस इस दा लोईर्स कोंटरवर्जन अब उन्होंने कहा है एक्जैमिनेशन ऑफ पर्सेप्स और टेक्निक्स और टेक्निक्स और लोग इन दालाइट ड्राइव फ्रम प्रेजेंट नॉलिज इंडिसिप्लिंस अधर देन लोग उनके ए है कि ड temperatures हम लोईर्स और एज्टोकिप्ट से इस्त्माल करते हैं उसको जानने के लिए किल है study and specific synthesis of the general principles of law इनके जो जुरिस्पूडेंस है वह सिस्टेमेटिक स्टेडी है जनल प्रिंसिपल्स अफ लो यहने की डिटेल स्टेडी हम जब करते हैं लोज की तो वह जुरिस्पूडेंस है यह की टोन ने कहा है नहीं जो लास्ट डेफिनिशन है वह है पैटॉन की अकोर्डिंग टू पैटॉन जुरिस्पूडेंस इस रिलेटेट विद्ध लो उन्हों ने कहा है कि जुरिस्पूडेंस है वह विद्धी से संबंदित है इट मेंस study of law और various kinds of law इस जुरिस्पूडेंस तो मैं आशा करता हूं कि आपको जुरिस्पूडेंस की डेफिनेशन सम को हम क्यों पढ़ते हैं तो अगर आपको यह हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक जरूर कीजिए और शेयर जरूर कीजिए अपने जो लोग से रिलेटेड जो स्टूडेंस हैं उनको और भी जो भी लोग के बारे में जानना चाते हैं उनको और आप हमार जरूर कीजिए तेंक यू